आप सोच रहे होंगे कि इंडॉक्स कोई हो क्या रहा है यह एक वाइरल जानलेवर डिजेज है जिसका नाम कैनाइन डिस्टेंपर है यह वाइरस एक ही समय में फिजियोलोजिक सिस्टम डेमेज करता है जिसकी वज़े से गंबीर वाइरल होता है इसका अलाज करना मुश्किल है क्योंकि यह डॉक्स के नर्स सिस्टम को डेमेज करता है जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं हमारी टी में एक डॉक को रेस्क्यू करने गई और अब हैं वहाँ पहुच कर पता चलता है कि इसे डिस्टम करें आप इसकी यह हालत देख सकते हैं हम इन जैसे डॉक्स को हस्पिटल लेकर आते हैं इनका अलाज करते हैं और इने बाकी डॉक्स से बिलकुल अलग सेप्रेट रखते हैं क्योंकि एक वाइरल डिजीज है मतलब एक डॉक्स से दूसरे डॉक्स में फैलने वाली इसी करान से हमें इने बाकी डॉक्स से अलग रखना पड़ता है आम तोर पर इसके लक्षन होते हैं आख या नाख से पानी भेना फीवर कफेंग खाना ना खाना ओमेटिंग यह सभी डिस्टेंबर के इनिशल सिंटम्स हैं कई लोग इसे फिट्स मतलब तान की बिमारी भी समझ लेते हैं जिसकी वज़े से लोग इसे नजर अंदाज कर दोते हैं समय पे सही इलाज ना मिलने पर वाइरस डॉक्स के नर्व सिस्टम पे डैमेज करता है जिससे डॉक्स को पार्शल यह कंप्लीट पेरिलाइज अननेसेशनी मस्कल टुटिंग जैसी प्रॉब्लम्स का सामना करना परता है हम अपने पैट डॉक्स को फैमिली मेंबर जैसा ट्रीट तो करते हैं अक्सर अपने पैट डॉक्स को रेविज वेक्सिन लगाकर निश्चिंद हो जाते हैं पर हम डॉक्स के वेक्सिनेशन को इतना एंपोर्टिस नहीं जैते हैं हमारे इस इग्नोरेंस से बेचारे डॉक्स को डिस्टेंपर, पार्वो, एपेटाइटिस जैसी खतरनाक जान लेवा बिमारियों से जुझना पड़ता है कुछ डॉक्स इन बिमारियों से बच नहीं पाते और वो अपनी जान खो देते और जिन डॉक्स की किस्मत अच्छी होती है, उन्हें भी अपनी बाकी लाइब कुछ इसी तरीके से बितानी पड़ती है वीडियो में बताए सभी बिमारियों से प्राइट डॉक्स को बचाने के लिए आप अपने डॉक्स को 6-in-1 वेक्सिन लगवाए जिसका शडूल कुछ इस तरीके से है शायद आप मैंसे कई लोगों ने अपने फैमिली मेंबर जिसे पैट्स को कभी नगभी खोया होगा क्लीज अपने पैट्डोक्स को वेक्सिनेट कराए और इसका रिकोर मेंटेन रखे